नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अमित कुमार फार्मर्दा जलिष्ट क्रिशिजागड के इस खास प्रोग्राम में आज हम किशान भाईयों को बताएंगे पसुओं को खिलाए जाने वाले चरी के बारे में जी हाँ हरा चारा इस चरी को खिलाने से पसुओं की दूद देने की छमता काफी बढ़ जाती है साथ ही उसका स्वास्त भी काफी अच्छा बना रहता है हम किशान भाईयों को बताना चाहेंगे कि चरी की खेती कर अच्छा मुनाफ़ा उठा जा सकता है चरी की बजार में काफी डिमांड रहती है खासकर सहरी छेतरों में गाओं के किशान तो अपने जनरों को अपने हिसाब से चारा पानी खिला सकते हैं लेकिन जो सहरों में जो गाय रहती हैं या जो कोई पालते हैं पस्मों को उनको चारा देने की बड़ी समस्या रहती है जो ये लोग बजार से चारा खरीद कर लाते हैं अगर आकिशान भाई इस चरी की खेती करें तो अच्छा मुनाफ़ा उठा सकते हैं चार से पांच महिने में पैदा होने वाले इस चरी से किसान लाखों रुपए कमा सकते हैं तो हम आज किसान भाईयों को बताएंगे कि इस चरी की खेती करें अगर चरी में कोई रोग लग रहा है तो उसे कैसे छुटकारा पाया जाए चरी की खेती किस सीजन में की जा सकती है और इससे क्या-क्या benefit है आज हम किशान भाईयों को बताएंगे किशान भाईयों को हम एक चीज बताना चाहते हैं कि जो किशान भाई अपने पसुओं को नियमित चरी खिलाते हैं तो उसका पसु काफी स्वस्थ होता है और दूर देनी की छमता काफी अच्छी होती है यह चारा वैसे बकरियों को भी काफी पसंद रहता है तो हम किशान भाईयों से एक बार फिल अपील करेंगे कि आप लोग इस चरी की खेती कर अच्छा मुनाफ़ा उठाएं आप पताते हैं कैसे चरी की खेती करें भारती क्रस में पूरे भारत वर्स में कुल करसी छेती में लवक पांच परसत ही हरे चारे का वत्पादन किया आता है जो पसंद की संख्या के अनुपात में काफी का मैसामाने तोर पर एक स्वच्छ पसंद पांच से दस किलो हरे चारे की खेता होती है लेकिन उप लबदता के कम पर अधिकांस किसान पसंद को और ग्यान कीविया वस्क्ता होती है लेकिन कुछ किषान इस पर भी ध्यान नहीं देते हैं पहले जुताई में पंदरा से बीस मीटर टन पकी हुई गोबर खात पत हिक्टे के हिसाब से डालनी चाहिए आप चारा बीज बुआई के लिए खेत त्यार है चारे के बीच की बुआई वीधि के अनुशार खेत में क्यारी वीधि बेड़ी या समतल दोरा वीधि के तरीके से करनी चाहिए अब हम किसान भाईों को बताएंगे कि हरे चारे से पसों को क्या लाब होता है पसों की तंधुरुस्ती अवस्यक पाऽक्तो को पूरी करता है हरा चारा पसों केलिए उच्छ सुधित और प्रोस्टिक चारा मैंनाता है गाहता है एसे चारवी विटामिन ए पाय जाता है जो गर्ब धाड़ वस्वे में कई गुना लापतायक होता है